आ सभी भक्तजनों को सप्रेम नमन। भक्तों, आज मैं आपके समक्ष विपरीत सर्वांगासन बतलाने जा रहा हूँ। यह आसन थोड़ा जटिल है, परंतु बहुत ही लाभकारी है। इस आसन को करने के लिए पहले आप शौच क्रिया से निवृत्त हो लें। प्रातःकाल और सायंकाल दोनों ही समय से किया जा सकता है। प्रातःकाल का समय ज़्यादा उपयुक्त है और ढीले ढाले वस्त्र पहनकर खुले स्थान पर कंबल या दरी बिछाकर आप इसे कर सकते हैं। इसे आप गद्दे पर भी कर सकते हैं, क्योंकि इसमें दाढ़ी पर बल पड़ता है करने पर, और इसे दाढ़ी के बल पर ही और हाथ के बल पर, हाथ और दाढ़ी ये दो जो हैं सटे रहेंगे ज़मीन से, बाकी सारा हिस्सा पर होगा और सारा बल जो है ये दाढ़ी के बल पर, ठुड्डी के बल पर पूरे शरीर का वजन खड़ा होता है और सीधा खड़ा कर देना है। सर्वांग आसन में जैसे कंधे के बल पर खड़ा किया जाता है, गर्दन के बल पर, तो इसमें जो है दाढ़ी के बल पर, ठुड्डी के बल पर खड़ा किया जाता है और थोड़ा सा हाथ का सहारा होता है। इस आसन को आप एक मिनट से तीन मिनट तक कर सकते हैं और इस आसन को करने का जो लाभ है वह बहुत ही अच्छा लाभ है। पहला तो यह है कि यह आपकी गर्दन को, आपके जबड़े को बहुत ताकत देता है। जबड़े में तो विशेष बल पड़ता है, तो इसलिए जबड़ा इसमें बहुत मजबूत हो जाता है। दांत काफ़ी मजबूत हो जाएंगे, हिलते हुए दांत जो है अपने स्थान पर टिक जाते हैं।
यह आँखों को भी शक्ति देता है, मस्तिष्क को बहुत शक्ति देता है, मस्तिष्क में खून का संचार बढ़ जाता है, इसलिए अनिद्रा की शिकायत या चक्कर आना या ब्रेन का ट्यूमर होना या घुमेर आना, ये सब दूर होते हैं। आधा सीसी का दर्द दूर होता है, साइनस की समस्या दूर होती है। यह गले पर भी बहुत बल लगाता है, इसलिए स्वर भंग या स्वर संबंधित कोई विकार है उसको भी दूर करता है। या स्पॉन्डिलाइटिस वगैरह के लिए भी बहुत अच्छा है, हालांकि नए नए वालों के लिए अच्छा नहीं है। नए नए लोग जिनको स्पॉन्डिलाइटिस है उनको इसको नहीं करना चाहिए, काफ़ी बल पड़ता है। यह कंधे को, पीठ को भी बहुत बल देता है, विशेषकर पीठ के पिछले वाले हिस्से जो हैं इसे काफ़ी पुष्ट होते हैं। यह आंतों के लिए, हृदय के लिए और फेफड़े के लिए भी बहुत लाभकारी है, यकृत के लिए भी बहुत लाभकारी है, गुर्दे के लिए भी बहुत लाभकारी है, यकीनन यह पूरे शरीर के लिए लाभकारी है। कानों के लिए भी बहुत उपयोगी है। जिनको कान संबंधित कोई समस्या होती है, सुनने में दिक्कत होती है, उनके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। तो इसे देखते हैं कि अब कैसे करते हैं। मैं आपको अब इधर दिखला रहा हूँ, हो सकता है पूरे शरीर का पोर्शन नहीं दिखे, तो मैं आपको गद्दे पर भी दिखा दूंगा।
तो इस तरह से आपने देखा कि विपरीत सर्वांगासन कैसे करते हैं। आप भी इसे करें और इसका लाभ उठाएं। ओम हरि।